एक लड़की जो जापान में काम कर रही थी वहाँ पर उसका एक बॉइफ्रेंड बनता है प्रॉब्लम तब आता है जब अपने बॉइफ्रेंड को इसने अपने फ्रेंड से मिलवाया फ्रेंड और बॉइफ्रेंड में कुछ करीबिया आने लग गई थी हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपको The Earthquake Bird ये 2019 की एक mystery Hollywood movie explain करने वाला हूँ ये एक बहुत अच्छी तरीके से execute की हुई movie है तो अंतक इस वीडियो को जरूर देखिएगा अगर आपको वीडियो चाहता है तो प्लीज से like और comment जरूर कर देजिए अब बिना किसी देरी के explanation स्टार्ट करते है movie स्टार्ट होती है और हम हमारी main character Lucy को देखते है जो जापान में as a translator काम करती थी वो आज काम पर आए तो उसकी friend कहते है कि पुलिस को एक लटकी की body मिली है उन्हें लगता है कि ये body Lily की है इस बात से Lucy जरा disturb हो गई थी Lucy से बात करने के लिए पुलिस उसे पुलिस टेशन में लेकर जाते है पुलिस ने कहा कि जिस रात Lily कायब होई थी वो last time तुम से ही मिली थी Lily ने कहा कि हम दोनों ने सिर्फ बात की थी बुलिस कहते है तुम अम्रेल आ लेकर उसके पीछे भी गई थी Lucy ने कहा कि मैं उसके बीचे गई थी पर मैं उसे धूण नहीं पाई Lucy को डिरेक्टि उसके boyfriend के बारे में पुछते है तो Lucy ने कहा कि अब मैं सिंगल हूँ boyfriend के बात से हमें flashback दिखा जाता है जब फर्स टाइम उससे मिली थी जब वो रस्ते से गुजर रही थी तो एक photographer without उसकी permission उसकी photo ले लेता है यह हमारा और एक main character है और इसका नाम है तेजी Lucy ने कहा कि इस तरीके से तुम without permission photo लेते हो क्या लोग इस पर गुसा नहीं होते है तेजी कहता है कि मैं कभी भी permission नहीं लेता वरना मेरी photo भी कर जाती है और वैसे भी मैं लोगों की photo नहीं लेता वो हमेशा nature की photo लेता था पर Lucy उसे अच्छी लगी थी इसके बाद तेजी जीस hotel पर काम करता है वहाँ पर ये दोनों date के लिए आते है Lucy ऐसे ही अलग-अलग topic पर बात करने की कोशिश कर रही थी तेजी कहता है हमेशा लोग उनके मन में क्या होता है ये बात कभी भी नहीं बोलते है इदर उदर की पाते करते रहते है मुझे लगता है कि हम दोनों एक दूसरे से honest रह सकते है Lucy को first time देखते उसे feeling आई थी Lucy को भी ये बात सही लगती है तेजी नहीं कहा कि अब तुमारे mind में चल क्या रहा है Lucy कहती कि सूप इतना अच्छा नहीं है मुझे इस date पर तुमारे साथ नहीं आना चाहिए था पर फिर भी मुझे तुम बहुत ही अच्छे लगे हो इसी वज़े से उसके साथ आई हुई थी ये बात तेजी को भी बहुत अच्छी लगी तेजी कहता है कि मुझे तुमारे photos निकालनी है इसके बाद उसे घर पर लेकर आया लुसी उसके सारी photos देखती है चो बहुत ही amazing थी तेजी लुसी को कोई भी pose करने के लिए नहीं कहता वो जैसी है वैसे बहुत ही amazing से photos निकालता है अचानक से earthquake आ गया था तो दोनों cover में जाकर छुप जाते है जापन में वैसे भी बहुत सारी earthquake आते रहते है इस earthquake के बाद एक city सुनाई दे रही थी तेजी गयता है कि उसी का आवाज है इसलिए इस movie का नाम earthquake bird है नेकसिन में में देखते है कि लुसी वाइलिन का class भी करती थी तो वहावर उसके friends थे आज उसका पड़े था तो उसके friends ने उसे gift दिया रात में लुसी अपने एक American friend से मिली उसका friend गयता है कि एक लड़की से मैं तुम्हें मिलवाना चाहता हूँ वो चाहता था कि लुसी उसे घर ढूणने में help करे उस लड़की का नाम था Lily ये बात Lucy को जादा अच्छे नहीं लगती है क्योंकि अगर वो इस तरीके से हर एक का ख्याल रखने लगके तो उसकी life ही नहीं रहेगी लुसी जब Lily से मिली तो बहुत ही friendly थी उसे कहती है मुझे language नहीं आती तो इस वज़े से घर ढूणना बहुत ही hard है वह एक से घुल मिल जाती थी नेकसिन में हम देखते है कि तेजी ने Lucy की फोटोस के डेवलप किया जो बहुत ही beautiful लग रही थी एक दिन Lucy ने अपने फ्रेंड को तेजी के बारे में बता है फ्रेंड पुछती है क्या तुम दोनों intimate हुए लुसी कहती कि ऐसा कुछ भी नहीं है तेजी ने उस टाइब से लुसी पर अब तक मूव नहीं किया एक राज जब वो लुसी के फोटो निकाल रहा था तो अपने कपड़े वो निकालने लग जाती है तेजी ने कहा कि मैंने तुम्हें ये सब करने के लिए नहीं कहा लुसी तेजी को समझ नहीं बाती नेसिन में लुसी अपनी फ्रेंड कातो के साथ थी कातो उसकी टीचर भी थी उसे एक जाबनीज ड्रेस गिफ्ट कर दिया लुसी इसमें बहुती ब्यूटिफुल लग रही थी लुसी ने कातो से पुछा क्या आपकी एज इतनी होगे पर आपने शादी क्यों नहीं कि कातो कहती कि मैं बहुती जादा एजुकेटेड हूँ इस वज़े से जाबनीज आदमियों को में अच्छे नहीं लगती वैसे भी मेरे पास जादा टाइम नहीं है उसने अपनी लाइफ को अच्छी तरीके से डेवलप कर लिया था यह जब बात कर रही थी तब उनकी नीजे से एक फ्रेंड आए इसका नाम था यामामाटो लुसी उसे हाई करने के लिए जाती है यामामाटो सप्राइस्ट होगे और स्टेल से नीचे गेर गे चोट आने की वज़े से इंस्टनलि उसकी डेथ हो जाती है इस बात से लुसी बहुत ही ज़ादा डिस्टरब हो गई थी रात में जब वो तेजी से मिली तो यह सब उसे बता देथ दिया लुसी ने कहा कि मैं कही भी जाओ हमेशा डेथ मेरे साथ ही होती है तेजी ने फिर कुछ फोटोग्राप्स लुसी को दिखाए जब उसकी एंड की डेथ होई थी तब ही उसने फोटोग्राप्स लीग होई थी तो गहता है मैं तुम्हारा दर्स समझ सकता हूँ मैं भी हमेशा डेथ के पास ही रहा हूँ इसके बाद उसे किस कर लेता है और यह दोनों इंटिमेट हो गए यह सब कुछ स्टोरी लुसी पुलीस को बता रही थी फिर से फ्लाश बैक में हम देखते हैं कि लुसी ने लिली को घर दिखाया लिली को घर तुरंद पसन आया और रेंड पर वो ले लेती है इसके बाद यह दोनों रेस्टोराण पर गए लिली को यहाँ पर कॉफी ओडर करना भी नहीं आता था तो लुसी ने उसे सिखा दिया यह दोनों फ्रेंड्स बनने लग गई थी एक रात जब लुसी और तेजी साथ में थे तेजी फोटोग्राफ्स को डेवलप कर रहा था उसके बाद वो एक जगा पर उसे लॉक करकर रख देता है लुसी ने कहा कि तुमने जो भी लॉक करकर रखा है क्या कभी तुम मुझे दिखाओ के तेजी कहता है कि उसका एक टाइम आएका तब में तुमें सब कुछ दिखा दूँगा नेकसिन में लुसी अपने अमेरिकन फ्रेंड्स के साथ हाइकिंग के लिए गई हुई थी वहावरो तेजी के बारे में बात करती है वो गहती कि हम दोनों बहुत अलग-अलग है पर एक साथ जब वो होते हैं तो अच्छी दरीके से एंजॉय करती है वापस आते आते लुसी का पेर फिसल किया उसे चोटा गई थी तो लिली उसे हेल्प कर दिया लुसी ने कहा कि तुम्हें इसके बारे में क्या पता है लिली ने कहा कि मैं हमेशा जॉबलेस नहीं थी वो अमेरिका में नर्स का काम करती थी लुसी तेजी को लेकर और वे बाते करती है तो लिली ने कहा कि क्या मैं उसे मिल सकती हूँ लुसी इसके लिए हाँ कहती है एक राज जब लुसी और तेजी साथ थे तो लुसी ने कहा तुम इतने अमेजिंग फोटोस लेते हो तुम इने सेल क्यों नहीं करते है तेजी इसके लिए मना कर देता है पर लूसी इसके लिए फोर्स कर रही थी तेजी बहुत जादा गुस्सा हो गया उसने कहा कि अब मुझे काम पर जाना है लूसी तेजी को काम पर छोड़तो देती है पर अब वो क्यूरियस थी यह तेजी उससे छुपा क्या रहा है वो डारेक्ली तेजी के घर पर आके उसके कबर्स में उसके सारी फाइल से गरा देखती है इसमें एक लड़की के नाम की फाइल थी इसमें उसके सारी फोटोस थी इससे हो जारा डिस्टब हो गए तभी तेजी वहाँ पर पहुच जाता है लुसी ने कहा कि लड़की कोन है तेजी ने कहा कि मेरी एक्स गल्फेंड है लुसी ने पुछा कि क्या हुआ था तेजी कहता है कि एक दिन मुझे छोड़कर चली गए और फिर वापस इनी आई जब मैं तुमसे मिला तो उसके बारे में मैंने सोचना छोड़ दिया था लुसी तेजी को सौरी कहती है कुछ दिन बाद लुसी लिली को लेकर तेजी से मिलने के लिए आई तेजी बुछता है क्या हम सब कही पर जा सकते है लिली इसके लिए एक्सेडेड होके और ये अलग-अलग प्लेसेज घुमते है लिली ने लुसी से कहा कि तेजी कितना हैंडसम है वो बाकी जावने इस लड़कों की तरह लगता ही नहीं वो घराने के बाद कहती है कि तेजी तुमसे अपसेस्ट है वो तुमें बहुत लाइक करता है ये बात लुसी को बहुत अच्छी लगे लिली ने कहा कि मैं कार्ट सेकरा देखकर लोगों का फ्यूचर भी प्रिडिक कर सकती हूँ उनका पार्म रिड करकर भी उसे फ्यूचर पता चलता था लुसी का हाथ देखकर हो गहती है मुझे इसमें एक्सिडंट टेथ इस टाइब की इवेंट से दिख रहे है अचानक से वो कुछ अलग दिखती है और इसके एक्सप्रेशन चेंज हो गए थे लुसी कहती है कि तुमने ऐसा क्या देखा पर लिली उसे बताती नहीं रात में अचानक से अत्वेक आ गया था लिली डर गई थी तो लुसी उसे सहारा देती है अगली सुबह उटने पर लिली ने कहा कि कर रात मुझे बहुत ये अचछे से नीन आई लूसी ने कहा कि अधक्वेक की वज़े से जरा डिस्टाब हुआ था लीली इसके बारे में पूरी तरीके से भूल गई थी जब अधक्वेक हुआ था तब वो सोई हुई नहीं थी पर फिर भी इसके बारे में भूल चुकी थी ये बात लूसी को ज़रा अजीब लगी लूसी एक दिन तेजी से पुछती है क्या हम क्लब में जा सकते है वहाँ पर मेरे फ्रेंड्स भी होंगे तेजी भी इस बात के लिए मान गया तेजी डिंक्स लेने के लिए गया था तो लूसी अपने एक फ्रेंड्स से बात कर दिया फ्रेंड की बात से लूसी को बता चला कि लूसी और वो डेट करे है और उसका फ्रेंड कहता है कि लेली बहुत ही अजीव है कभी-कभी हम दोनों की बीच में बहुत सारी चीजिए हो जाती है पर लिली इसके बारे में हमेशा भूल जाती है ऐसा ब्रिटेंड करती है कि कुछ हुआ ही नहीं पार्टी में हम देख सकते है कि लिली और तेजी एक दूसरे के साथ डांस कर रहे थे इन दोनों का करीवा नहीं लुसी को अच्छा नहीं लगता इसके बारे में उसने तेजी को कंफरंड किया तो तेजी कहता है कि लिली एक बहुत अच्छी डांस है रहे तो उसके साथ में सिर्फ डांस कर रहा था इसमें गलत क्या है घर आते वग लुसी ने तेजी को उसके पास रिलेशन्शिप के बारे में पूचा तेजी की प्रिवेसली सिर्फ एक ही गर्फेंट थी तेजी बुछता है कि तुम्हारा फर्स टाइम कब था लुसी कहती कि मैं 14 येर्स की थी मैं मेरे फ्रेंड की घर पर गई हुई थी तो उसके फादर ने मुझे एक ट्रिंग दिया फ्रेंड जरा बाहर गई थी तो फ्रेंड के फादर ने लुसी का फायता उठाया तेजी को इस सुनकर बहुत ही भुरा लगता है लुसी कहती कि उसके बाद में प्रेंगनट हो गई थी ये बात मैंने जब फ्रेंड के फादर को बता है तो उन्होंने suicide कर ली बाद में Lucy को बता चला था कि वो अच्छल में pregnant नहीं थी ये सब सुनकर तेजी उसे सहारा देता है Lucy को इसी वज़े से लगता है कि जहाँ पर भी हो जाती है वहाँ पर death और accident उसे follow करते है यामा मातों की death के लिए वो अपने आप कोई जिम्यदार मानती है एक weekend के लिए लिली ने तेजी और Lucy को पूछा था तो इस पर वो चले जाते है वैसे तो तेजी हमेशा भीजी रहता था पर यहाँ पर आने के लिए रेडी था डिनर उपर ये सब लोग जब बात कर रहे थे तो लिली कहती है कि जब मैं नर्स थी तो लोगों को सेव करना यही मेरा मिशन था इसमें लोगों की डेट भी होती थी पर फिर भी वो सब को हेल्प करना चाहती थी Lucy और लिली में यही डिफरेंस था लिली हमेशा हर एक चीज़ को पॉजरू लेती थी और Lucy हमेशा खुद को ब्लेम करती थी रात में Lucy को सबना आया कि यह तीनों मिलकर इंटिमेट हो रहे है इस बात से वो डिस्टब हो गई थी उसे लग रहा था कि तेजी और लिली एक दुसरे के करीब आ रहे है आज यह सब मिलकर ट्रेकिंग के लिए जाते है अजनक से Lucy की तबियत जरा खराब होने लग गई थी वो एक जगा पर रेस लेने के लिए रुकी और वही पस्टो जाती है जब वो उठी तो उसके पास तेजी और लिली नहीं थे वो इस बात से बहुत ज़्यादा डिस्टब हो गई जल्दी से नीचे उतर गर टाउन में आ जाती है उसने इन दोनों को एक केवी में देखा उने गन्फरंट करती है कहती है तुम दोनों मुझे ऐसे ही छोड़कर आ गए थे तुम्हारे बीचल क्या रहा है लीली ने कहा कि तुम्हारे शर्ट में हमने एक नोट डाला था लूसी को बुरा लगता है और यहाँ से वो भागने लग गई तेजी उसके पीछी बीचे कया तेजी उसे गले लगाता है कहता है कि सब कुछ ठीक है मैं तुम्हें बहुत प्यार करता हो जब इनकी ट्रिप खतम हुए तो स्टेशन पर तेजी ने लूसी को छोड़ दिया उसके एक चीज वापस रह गई थी तो फिर से आकर जब देखती है तो लीली और तेजी वहाँ पर फिर से मिले थे आज स्टेजी लीली की फोटो ले रहा था इससे कंफर्म हो गया कि उन दोनों में अफेर चल रहा है ये सब जब लूसी पुलीस को बता रही थी तो कह दिये कि मैं ही गिल्टी हूँ फिर उसने आगे स्टोरी बताना कंटिनू किया लूसी का हार्ट ब्रेक हो गया था इसके बाद उसे इस सीटी में नहीं रहना था वो फिर से तेजी को देखने के ले गए पर वहाँ बर भी लीली बेटी हुई थी एक दिन लीली लूसी को सौरी कहने के ले गए पर लूसी उसे माफ नहीं करती लिली के जाने के बाद लूसी ने उसका पीछा किया इसी के बारे में फर्स टाइम पुलिस उसे पूछ रहे थे अब लूसी ने खुद कहा था कि वो गिल्टी है तो इस वज़े से उसे वो अरेस्ट कर लेते अगली दिन पुलिस को बता चला इस जो बॉड़ी उने मिली है ये लिली की नहीं थी अब फिर से पुलिस लूसी को बुछते हैं तुमने जो स्टेटमेंट दिया एक गलत दिया एक्चुल में हुआ क्या था लूसी कहती कि मैं चाहती थी कि लिली मज जाया और इसी वज़े से उसने अपने आपको गिल्टी बताया था वो कनफेस करती कि जब वो छोटी थी तो उसके ब्रदर और फ्रेंड्स मिलकर उसे पत्थर मार रहे थे इस बात से लूसी को साओ गए अपने ब्रदर को उसने पुश कर दिया पुश करने की वज़े से उसके ब्रदर को छोट आए उसकी डेट हो गए सब लोगों ने लूसी को समझाया कि यह सिर्फ एक एक एक्सिरेंट था पर लूसी को जिस तरीके से उसके पैरंस देखते थे तो उसे लगता था कि हमेशा वो उसे ही ब्लेम करते है ये बात हमेशा उसे खाये जाती थी और इसी वज़े से घर चोड़ कर वो जापान में आ गई थी पुलिस ओफिसर उसे समझाते हैं कि तुम सिर्फ गिल्ड में हो पर ये बात तुम्हें मर्डर नहीं पनाती है इसके बात उन्हेंने लूसी को छोड़ दिया कुछ दिनों से तेजी भी कायब था तो पुलिस को लगता है कि शायद तेजी और लिली ये दोनों भाग के होंगे लूसी फिर डारेक्ली तेजी के घर पर आ जाती है वहाँ पर तेजी के घर में ली गई थी इसका मतलब है तेजी ने लिली को मार डाला जैसे के हमें पता है कि लिली इंपोर्टन इवेंट के बारे में भूल जाती थी शायद इसी वज़े से तेजी गुसा हो गया और उसने उसे मार डाला ये फोटो लेकर लूसी पुलीस टेशन में ग एक जगह पर नई लाइफ क्रेट करेंगे फिर से सब कुछ एकदम सही हो जाएगा उसे सौरी कहता है पर लुसी ने उसके साथ आने के लिए उसे मना कर दिया इस बात से वह बहुत जादा गुसा हो गया लुसी को मारते मारते काज भी तूट गया था लुसी यही काज लेकर दार्इकल उसके हेड में डाल देती है इससे उसकी वही पर डेठ हो गये अब लुसी को फिर से और एक डेठ ने फॉलो किया था एक दिन वो अपने फ्रेंड कातों से मिलने के लिए उससे बताती है हमेशा डेठ मुझे फॉलो ही करते रहती है यामा मातों की डेठ के लिए पर मैं भूल गई थी तो क्या इसका मतलब यह है कि मेरी वज़े से इसकी डेथ हुई इन सब चीजों के लिए हम खुद को जिम्यदार नहीं मान सकते हमारे हाथ में कुछ भी नहीं होता ये बात सुनने के बाद लूसी को रोना आ गया फाइनली अपने आपको इसने माफ किया था इसी लूसी के ट्रांस्वर्मेशन के साथ ये मूवी एंड हो जाती है अगर आपको वीडियो चलगा तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट ज़रू कर दीजेगा मैं बहुत सारे मूवीज लेकर आते रहे तो तो प्लीज इसे चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल लूटिवेशन आपको नहीं मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक नहीं मूवीज के साथ तब तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिये